आज की इस वीडियो में कवर करेंगे SSC pharmacist and other state and central pharmacist English language question preparation MCQ one to five देखेंगे कंप्लीट एक्सप्लेनेशन के साथ। तो जो भी आपके pharmacist के एग्जाम होते हैं एसएससी लेवल पे या स्टेट और Central लेवल पे, तो उसमें सिर्फ आपसे फार्मेसी के क्वेश्चन नहीं पूछे जाते, आपसे अलग अलग क्वेश्चन जैसे एप्टीट्यूड, रीजनिंग और English language का बहुत ही इंपॉर्टेंट इंग्लिश सब्जेक्ट के आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो किस तरह के वो क्वेश्चन होते हैं वो सभी हम इस वीडियो में डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। पांच एमसीक्यू डिस्कस करेंगे, कंप्लीट अच्छे से आपको समझाएंगे। Question नंबर फर्स्ट है, देखिए आपसे एक क्वेश्चन पूछा गया है, the conference takes place once in three year. एक ऐसी कॉन्फ्रेंस जो कि तीन साल में एक बार होती है। ये चार ऑप्शंस आपको दिए गए हैं। बोला है आपसे कि इनमें से कौन सा ऑप्शन सब्सटीट्यूट कर सकता है इस सेंटेंस को, मतलब इस सेंटेंस की जगह कौन सा ऑप्शन फिट बैठता है इस सेंटेंस के लिए। अलग अलग ऑप्शंस दिए गए हैं आपको, देख रहे हैं option A B C D. Answer है इसका ऑप्शन बी, ट्रायनियल कॉन्फ्रेंस को कहा जाता है ऐसी कॉन्फ्रेंस जो कि तीन साल में एक बार होती है। तो इस तरह के आपको मीनिंग पता होने चाहिए, जो भी आपको इस, इस सेंटेंस पूछा जा रहा है अगर उसके मीनिंग आपको पता होंगे तो आप आराम से आंसर दे पाएंगे। स्पेलिंग मिस्टेक भी आप देख रहे हैं ऑप्शन सी एंड डी में, ऑप्शन सी में बहुत ही सिमिलर है बट स्पेलिंग अलग है। तो इस तरह से आपको देखिए जवाब देना है अपने इंग्लिश के क्वेश्चंस का। Question नंबर टू में आपसे पूछा, देखिए डायरेक्शन आपको दी है कि फॉलोइंग क्वेश्चन में इन चारों ऑल्टरनेटिव में से आपको एक ऑप्शन चुनना है जो कि ये जो दिया गया सेंटेंस है the production of raw silk, इसको सब्सटीट्यूट कर सकता है। तो देखिए प्रोडक्शन ऑफ रॉ सिल्क को क्या कहा जाता है, सेरीकल्चर कहा जाता है, S E R I C U L T U R E. तो आपको स्पेलिंग के साथ आंसर पता होना चाहिए। ऑप्शन बी आप देख रहे हैं सारी कल्चर, ऑप्शन सी देख रहे हैं मैरी कल्चर। तो इस तरह से देखिए आपको अगर ऑप्शन का सही, क्वेश्चन का सही आंसर पता होगा तो आप जवाब दे पाएंगे। तो इस तरह के क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं आपके इंग्लिश लैंग्वेज पेपर में। ना Question नंबर थ्री फिर से आप देख रहे हैं सब्स्टिट्यूशन का ही, का ही क्वेश्चन है। तो एक तरह के क्वेश्चन हम आपको प्रैक्टिस कराने कराएंगे ताकि आपको अच्छे से पता चल जाए कि कैसे क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। नेक्स्ट वीडियो में एक अलग पैटर्न के क्वेश्चन आपको कराएंगे। इसमें देखिए सेंटेंस दिया हुआ है, politician are notorious for doing undue favour to their relatives. तो ऐसे पॉलिटिशियन जो अपने फैमिली मेंबर को या अपने रिलेटिव्स को फेवर देते हैं जॉब्स वगैरह में, प्रमोशन वगैरह में, उनको क्या कहा जाता है? प्लूरलिज्म, नेपोटिज्म, डुअलिज्म या पोलरिज्म। आंसर है इसका ऑप्शन बी नेपोटिज्म। बहुत ज़्यादा सुना होगा आपने ये वर्ड फिल्म इंडस्ट्री वगैरह में भी। तो वहाँ जहाँ पर अनड्यू फेवर किया जाता है अपने ही लोगों को किसी भी पोस्ट के लिए, उसको कहा जाता है नेपोटिज्म। तो आंसर है इसका ऑप्शन बी। ना देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे सेम क्वेश्चन है, देखिए इसी तरह का सब्स्टिट्यूशन वाला क्वेश्चन पूछा है आपसे कि एक पर्सन जो कि हेल्प करता है इवन स्ट्रेंजर्स की डिफिकल्टी में, स्ट्रेंजर होते हैं ऐसे लोग जिनको हम जानते नहीं हैं, तो उनकी भी हेल्प करता है, इस ऐसे पर्सन को क्या कहा जाता है? सेमेरिटन कहा जाता है, ऑल्ट्रुइस्ट, फिलेंथ्रोपिस्ट या बेनिफिशरी। आंसर आप देख रहे हैं अपनी स्क्रीन पे ऑप्शन ए, सेमेरिटन कहा जाता है ऐसे पर्सन को। और जो ऑप्शन आप देख रहे हैं देखिए एल्ट्रुइस्ट कौन से पर्सन होते हैं जो सेल्फलेस होते हैं, ईगो का ऑपोजिट होता है, ईगोइस्टिक का ऑपोजिट होता है एल्ट्रुइस्ट, बिल्कुल सेल्फलेस पर्सन जिनमें कोई भी ईगो नहीं होता।
फिलैंथ्रोपिस्ट ऐसे लोग होते हैं जो कि डोनेशन वगैरह बहुत करते हैं अच्छे काम के लिए। बेनिफिशरी ऐसे लोग होते हैं जो लाभ उठाते हैं किसी भी चीज़ का, ऐसे एडवांटेज लेने की कोशिश करते हैं। तो हर हर अगर आपको ऑप्शन का मतलब पता होगा तो उस तरह के भी अगर आपके पास क्वेश्चन आएंगे तो आप आंसर कर पाएंगे। आंसर है इस क्वेश्चन का option A Samaritan. Now last question discuss करेंगे। तो देखिए इस तरह के क्वेश्चन में आपको एक सेंटेंस दिया जाता है, सेंटेंस करेक्शन का ये क्वेश्चन होता है। आपको एक क्वेश्चन दिया है, he found a wooden broken chair in a room. Option दिए गए देखिए A B C D. D आपको तब चूज करना है जब आपको ये सेंटेंस बिल्कुल परफेक्ट लगता है, कोई भी करेक्शन की ज़रूरत नहीं है। अगर इसमें हमने किस तरह से करेक्शन किया, देखिए he found a wooden broken chair लिखा है यहाँ पर, आंसर है इसका option B, he found a broken wooden chair in the room. ये करेक्ट इसका सेंटेंस बनेगा। क्यों ऐसा सेंटेंस है? क्योंकि देखिए जो काम होता है, क्या हुआ है, चेयर टूटी है तो ब्रोकन पहले आएगा, then कौन सी चेयर टूटी है, वुडन चेयर टूटी है। तो हमेशा इस तरह के जो सेंटेंस होते हैं उनमें जो काम पहले हुआ होता है वो पहले लिखते हैं और जो ऑब्जेक्ट होता है ब्रोक वुडन चेयर उसको बाद में लिखा जाता है उस काम होने के बाद। तो इसका करेक्ट होगा he found a broken wooden chair in the room. I hope आप इस तरह के क्वेश्चन आपको समझ में आए हों और भी ज़्यादा प्रैक्टिस कर सकते हैं आप अलग-अलग सोर्सेज से। सो, इसी तरह के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि जब भी वीडियो हम अपलोड करें आपको पता चल जाए।